हाय एवरीवन, स्वागत है आपका GrowWithSkills में। लास्ट वीडियो में हमने formulas के Financial Functions सीखे थे, उसमें से मैंने चार स्टार्टिंग के चार फंक्शंस आपको समझाए थे। आज मैं उसके आगे के कुछ फंक्शंस आपको बताने वाली हूँ। आपको अगर वो वीडियो आपने अगर देखी होगी तो आपको पता होगा कि मैंने स्टार्टिंग के चार एक्रिंट, एक्रिंटैम, अमॉर्जस, एमॉरलिंक ये चारों समझाए थे। आज मैं कूपन से रिलेटेड जो छः फंक्शंस होते हैं वो आपको समझाने वाली हूँ, जिनके नाम यहाँ पर ऑलरेडी डिस्प्ले हो रहे हैं। Coupon, coupdaybs, coupdays, coupdaysnc, coupNCD, coupun और कूप पी सी डी। ठीक है, ये सब हमारे कूपन्स में यूज़ होते हैं। जो भी कूपन रिलेटेड कंपनी होती है वो इन्हें यूज़ करती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास जो फंक्शंस होता है कूप डे बी एस एस का, बी एस का होता है। ये जित छः के छः फंक्शंस आपस में एक दूसरे से रिलेट करते हैं। तो मैं सबको आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगी। सबसे पहले हम सबकी डिटेल्स निकालेंगे, मतलब फार्मूला के अकॉर्डिंग जो हमारा फार्मूला है उसको यूज़ करेंगे और सॉल्यूशन निकालेंगे। देन मैं आपको आगे समझाऊंगी। ठीक है, तो सबसे पहले मैंने सबके लिए नंबर्स ऑलरेडी ले रखे हैं। ठीक है, अगर इनके सिंटैक्स की बात करें तो सबसे पहले फार्मूला का नेम आता है। इनमें से जो भी फार्मूला हम यूज़ करेंगे उसका नाम लिखेंगे। ठीक है, देन सेटलमेंट डेट आती है, देन मैच्योरिटी आती है, मैच्योरिटी डेट। फ्रीक्वेंसी में लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था, अगर एनुअली पे करते हैं तो वन लिखते हैं, और अगर सिक्स मंथ में पे करते हैं तो टू लिखते हैं, और अगर हर थ्री मंथ में पे करते हैं तो फोर लिखते हैं। ठीक है, बेसिस इसमें भी ऑप्शनल है, बेसिक आप ले, बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो होता है, आप ज़ीरो ले सकते हैं, लेना चाहें तो ले सकते हैं, एल्स आप इसे स्किप कर सकते हैं। ठीक है, ये ऑप्शनल है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। मैं सबको आपको फार्मूला लगा के पहले आंसर निकाल दूंगी, देन उनको आपको समझाऊंगी। ठीक है, तो जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं सेटलमेंट डेट है, मैच्योरिटी डेट है और फ्रीक्वेंसी भी ली है। हम अज्यूम कर लेते हैं कि हम हर सिक्स मंथ में पे करेंगे। जो सेटलमेंट डेट और मैच्योरिटी डेट होती है ये आपकी इशूड डेट के अकॉर्डिंग होती है। इशूड डेट और जो मैच्योरिटी डेट होगी उसके बीच में ही हमारी सेटलमेंट डेट होती है। ठीक है, तो ये हमने हमारे अजम्पशन के लिए हमने कुछ ऐसे ही रॉ डेटा ले रखा है। तो अब हम सबसे पहले हमारा formulas है कूप डे बी एस। ये किस लिए यूज़ होता है? ये कैलकुल ये कैलकुलेट करता है number of coupons between previous date to settlement date. हमारी जो प्रीवियस Coupon Date होगी, हमारी जो प्रीवियस Coupon Date होगी, मतलब लास्ट हमने जो अमाउंट पे किया होगा उससे जो हमारी सेटलमेंट डेट है उन दोनों के बीच में कितने डेज़ का डिफरेंस है वो ये हमें बताता है। ठीक है, तो इसके लिए हमारे हमें हमारे पास दो चीज़ें होनी चाहिए, एक प्रीवियस Coupon Date और एक सेटलमेंट डेट। सेटलमेंट डेट हमारे पास ऑलरेडी है, तो प्रीवियस Coupon Date हमें निकालना पड़ेगा। तो प्रीवियस Coupon Date का फॉर्मूला होता है ये वाला सी ओ यू मतलब कूप पी सी डी यानी कि प्रीवियस Coupon Date. ठीक है, तो यहाँ से हम पहले प्रीवियस Coupon Date निकाल लेते हैं। इसमें हम फॉर्मूला लिखेंगे सी ओ यू पी पी और यहाँ पर ये ऑलरेडी डिस्प्ले हो रहा है, इसमें आप डबल क्लिक करेंगे तो ये सिलेक्ट हो जाएगा। सबसे पहले हमें बोल रहा है सेटलमेंट, तो सेटलमेंट को सिलेक्ट कर देंगे, then comma maturity comma frequency और ब्रैकेट क्लोज एंटर। तो ये अभी हमारे पास नंबर में आया है, क्यों? क्योंकि इसका फॉर्मेट आई थिंक नंबर में होगा। तो जल्दी से इसका फॉर्मेट चेंज कर लेते हैं। फॉर्मेट सेल में जाएंगे और ये फॉर्मेट सेल में हम कैसे गए, राइट क्लिक किया, फॉर्मेट सेल, यहाँ से हम ले लेंगे डेट और डेट का फॉर्मेट हम ये वाला ले लेंगे क्योंकि हम इसी पे काम कर रहे हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट डेट हमारे पास आई है सिक्सटीन सितंबर टू थाउजेंड फोर्टीन, ये हमारी प्रीवियस Coupon Date की आई है। अब जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ये हमारी सेटलमेंट डेट है, ये हमारी मैच्योरिटी डेट है और हम हर सिक्स मंथ में पे करते हैं। तो फिफ्टीन मार्च टू थाउजेंड फिफ्टीन जब हमारी मैच्योरिटी सॉरी सेटलमेंट डेट है, तो हमने इससे पहले जो हमने पेमेंट की होगी वो कब की होगी, इससे छः महीने पहले। तो उससे अगर हम छः महीने पहले जाते हैं तो सोलह सितंबर दो हज़ार चौदह। ठीक है, ये बिल्कुल करेक्ट है। अब इसके बेसिस पे हम निकालेंगे क्या, COUPDAYBS, मतलब number of coupon between previous date to settlement date. तो यहाँ पर हम निकालते हैं इसको equal to formula C O U P D A Y B S. ठीक है, सेटलमेंट पूछ रहा है, इसको ले लेंगे, comma maturity comma frequency bracket close then enter. अब यहाँ पर आया है वन सेवेंटी नाइन। अब ये वन सेवेंटी नाइन ठीक है या नहीं है, ये हम कैसे चेक करेंगे, चलिए इसको चेक करते हैं। हमारा यहाँ पर है सिक्सटीन्थ सितंबर टू थाउजेंड फोर्टीन, इसको हम ले लेते हैं यहाँ पर। ठीक है, सिक्सटीन्थ सितंबर टू थाउजेंड फोर्टीन ये हमारा प्रीवियस Coupon Date है और सेटलमेंट डेट क्या है ये, इसको ले लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आप अगर आपको देखना है कि ये सही है या नहीं तो वो आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। कैसे, मैं बताती हूँ आपको। यहाँ पर हम ले लेते हैं सारे मंथ बिटवीन दीज सितंबर, अक्टूबर और नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फेब, सॉरी देन मार्च। ठीक है, तो ये हमने सारे मंथ ले लिए। सितंबर में सिक्सटीन सितंबर को हमने लास्ट पेमेंट की थी, मतलब आगे हमारे पास कितने और बचे हैं, फोर्टीन।
ठीक है, फोर्टीन डेज़ और बचे हैं क्योंकि हमारे पास जो सितंबर का मंथ होता है आई थिंक थर्टी का होता है। एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं कैलकुलेट कैलेंडर में जाके। सितंबर लेना है ना हमें, ठीक है, सितंबर थर्टी होता है तो सिक्सटीन को हम ऑलरेडी पे कर चुके थे, तो नेक्स्ट हमारे पास फोर्टीन बचेगा। ठीक है, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर सारी डिटेल्स ले ली है। सितंबर में मैंने फोर्टीन क्यों लिया है, क्योंकि सिक्सटीन सितंबर को हमने लास्ट पेमेंट की थी, तो उसके बाद हमारे पास फोर्टीन डेज़ बचे। अक्टूबर के थर्टी वन डेज़, नवंबर के थर्टी, दिसंबर के थर्टी वन, जैन के थर्टी वन, फैब के ट्वेंटी एट और मार्च के सिक्सटीन नहीं फोर्टीन डेज़। क्यों? क्योंकि फिफ्टीन मार्च को हमारी नेक्स्ट सेटलमेंट डेट है, तो फोर्टीन मार्च तक काउंट होगा। ठीक है, इक्वल टू सम करते हैं इसका, ये देखिए वन सेवेंटी नाइन और यही वन सेवेंटी नाइन हमारा यहाँ पर भी आया है, तो डैट मीन्स ये कैलकुलेशन सही है। नंबर ऑफ डेज़ कितने हैं हमारे वन सेवेंटी नाइन। ठीक है, तो ये COUPDAYBS का मतलब आपको समझ में आया। <clears throat> ये हमारे जो भी हमारा Coupon date है, प्रीवियस जो हमने पेमेंट की थी उससे अब जो हम पेमेंट करेंगे नेक्स्ट, उसके बीच में जो नंबर ऑफ डेज़ होंगे वो नंबर ऑफ डेज़ ये हमें फाइंड आउट करके दे देगा। ठीक है, जो मैंने यहाँ आपको कैलकुलेट करके दिखाया। ठीक है, जिसको समझ में नहीं आया एक बार प्रीवियस करके देख लीजिएगा, पक्का समझ में आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद हम बढ़ते हैं COUPDAYS के अंदर। ये किस लिए यूज़ किया जाता है? ये निकालता है number of days in a coupon period including settlement date. ये भी नंबर ऑफ डेज़ निकालता है, ये भी नंबर ऑफ डेज़ निकालता है, बट इसमें हमारी सेटलमेंट डेट इंक्लूड नहीं होती है। जैसा कि आपने देखा था फिफ्टीन मार्च 2015 में मैंने फोर्टीन मार्च तक लिया था, फिफ्टीन मार्च नहीं लिया था। सेटलमेंट डेट थी वो, वो इसमें इंक्लूड नहीं थी, बट इसमें वो सेटलमेंट डेट इंक्लूड होगी। तो आपके हिसाब से इसका टोटल क्या आना चाहिए फिर वन एटी, एक ही दिन तो और एक्स्ट्रा होगा। ठीक है, तो चलिए निकाल के देखते हैं। सेम वही फॉर्मूला है सबके लिए, equal to C O U P जो है बस उसको यूज़ करेंगे। डी ए वाई एस वाला है तो D A Y S double click कर देंगे, settlement comma maturity comma frequency. ठीक है, एंटर कर देंगे वन एटी। ठीक है, इसकी दोबारा कैलकुलेशन करने की नीड नहीं है क्योंकि ये बिल्कुल ऐसे ही काम करता है, बस इसमें हमारा सेटलमेंट डेट इंक्लूड नहीं होता है और इसमें सेटलमेंट डेट इंक्लूड होता है। ठीक है, बस ये डिफरेंस है दोनों के बीच में, बाकी दोनों का काम एक ही है, नंबर ऑफ कूपन निकालना, सॉरी नंबर ऑफ डेज निकालना।
ठीक है, अब आते हैं इसमें। ये क्यों यूज़ होता है? ये नंबर ऑफ डेज निकालता है from settlement date to next coupon date. वो कब निक-, ये जो था COUPDAYBS, ये हमारा निकालता था प्रीवियस Coupon Date से जो हमारी नेक्स्ट सेटलमेंट डेट होगी उसके बेस पर, उन दोनों के बीच में नंबर ऑफ डेज को काउंट करके देता था। बट हमारा जो ये वाला फंक्शन है COUPDAYSNC, ये हमें निकालता है सेटलमेंट डेट और नेक्स्ट Coupon Date। NC का मतलब नेक्स्ट कूपन, तो सेटलमेंट डेट और नेक्स्ट Coupon Date के बीच में कितने नंबर ऑफ डेज हैं वो हमें बताता है। तो इसके लिए हमारे पास नेक्स्ट Coupon Date होनी चाहिए ऑब्वियसली। तो नेक्स्ट Coupon Days का फॉर्मूला ये है COUPNCD, next Coupon Date। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। सबसे पहले equal to COUPNCD, double click करेंगे, settlement comma frequency comma sorry frequency then bracket. अब ये हमारा नंबर में आया, इसको जल्दी से चेंज कर देते हैं, फॉर्मेट सेल डेट और यहाँ पर ओके। तो ये आ गई है सिक्सटीन्थ मार्च 2015। ठीक है, इसको मैं बड़ा कर देती हूँ। ठीक है, ये सिक्सटीन मार्च 2015 आ गया है। अब यहाँ पर आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होगे कि ये तो फिफ्टींथ मार्च हमारी सेटलमेंट डेट है, तो नेक्स्ट हमारी जो डेट आई है वो सिक्सटीन मार्च कैसे आ गई है, मार्च मार्च कैसे आ गई है। तो ये इससे रिलेट नहीं करता है, ये रिलेट करता है हमारे प्रीवियस Coupon Date से। ठीक है, जैसे मैंने बताया था प्रीवियस वाले में कि ये अगर सेटलमेंट डेट है तो इसकी प्रीवियस Coupon Date इसके छः महीने पहले होगी। ठीक है, छः महीने पहले प्रीवियस Coupon Date ये थी 16 सितंबर 2014। तो जब प्रीवियस ये थी तो नेक्स्ट इसके छः महीने बाद की होगी, तो इसलिए वो छः महीने बाद की आई है 16 मार्च 2015। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। तो ये हमने निकाल दिया है नेक्स्ट Coupon Date। अब हमारा जो COUPDAYSNC था इसमें हमें निकालने थे number of days between next coupon date and settlement date. तो सेटलमेंट डेट ये है, नेक्स्ट Coupon Date हम निकाल चुके हैं, तो इन दोनों के बीच में अब हमें चाहिए, तो चलिए यहाँ से निकालते हैं COUPDAY कौन सा वाला है ये? एस एन सी वाला। देन सबको सिलेक्ट कर लेंगे कॉमा के साथ और ब्रैकेट क्लोज। ठीक है, ये आया वन। अब वन सही आया है या नहीं आया है ये आप मुझे बताइए। हमारा प्रीवियस Coupon date था 16 सितंबर 2014, जिसके बेस पे हमारा new coupon, next coupon date आया 16 मार्च 2015, छः महीने बाद, क्योंकि हम हर छः महीने का हमने टाइम इंटरवल ले रखा है। ठीक है, अब 16 मार्च 2015 और 15 मार्च 2015, इन दोनों के बीच में कितने का डिफरेंस है? Settlement date to next coupon date, settlement 15 March 2015, next coupon date 16 March 2015, एक दिन का फ़र्क है, तो वो एक दिन उसने यहाँ पर डिस्प्ले कर दिया। ठीक है, जिसको समझ आ रहा है प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो आई ये कवर हो चुका है, ये वाला भी हो चुका है, ये वाला भी हो चुका है, ये वाला भी हो चुका है। अब आते हैं इस पर। ठीक है, तो यह है COUPNUM. ये क्या निकालता है? Number of coupons between the settlement date and the maturity date. मतलब हमारी जो सेटलमेंट डेट है और जो मैच्योरिटी डेट है उसके बीच में कितने नंबर ऑफ कूपन्स यूज़ होंगे या कितनी बार हमें पेमेंट रिसीव होगी, वो हमें यहाँ से पता चलेगा। ठीक है, वैसे तो आप डायरेक्टली देख के बता सकते हैं कि तीन साल है, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, तीन साल है और दो हम छः छः महीने करके पेमेंट कर रहे हैं, तो दैट मीन्स छः बार हमें पेमेंट रिसीव होगी, बट फिर भी निकाल के देख लेते हैं। ठीक है, COUPNUM double click करेंगे, इसको ले लेंगे कॉमा, इसको लेंगे कॉमा, इसको, then bracket close and enter six. ठीक है, ये तो मतलब आ, जो ईयर थे वो बहुत क्लोज थे, थ्री इयर्स थे, तो इसलिए हमने इसे विदाउट सिस्टम के भी कर लिया था, बट अगर ईयर्स ज़्यादा हो तो हम कैलकुलेट ईजिली नहीं कर पाएंगे, इसलिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर फिनिश होते हैं हमारे सिक्स के six tab, one two three four five six. Yes, हमने सारे सिक्स के सिक्स फाइनेंशियल कूपन कोड से रिलेटेड फार्मूला को कवर कर लिया है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मैं फाइनेंशियल के आगे के formulas कवर करूंगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिएगा। Thank you so much, bye bye.